अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मेरा नाम है Abid Sohail और मैं welcome करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो स्टूडेंट आज हम exercise 3.2 पढ़ेंगे और उसके लिए कुछ टॉपिक है तो वो हम सीखेंगे, उसके बाद हम Question पे जाएंगे। तो हमारे पास है सबसे पहले लॉगरिथमेटिक फॉर्म कि लॉगरिथमिक फॉर्म किस तरह हम हमें पता चलेगा और किस तरह हम इसको फाइंड करेंगे। तो हमारे पास अगर किसी किसी के साथ जब लॉग लगा होगा तो हमारे पास ये किस फॉर्म में होगा, लॉगरिथमिक फॉर्म फॉर्म में होगा। तो हमारे पास है log a y is equal to x। तो अब हम हमारे पास जो है इसमें जो हमारे पास ये a है ये हमारे पास क्या है, बेस है। उसके बाद a जो हमारे पास बे बेस है तो a हमारे पास क्या होना चाहिए कि a हमारे पास वन के इक्वल होना चाहिए या वन से बड़ा होना चाहिए और ज़ीरो से जो है ज़ीरो से भी बड़ा होना चाहिए। तो ये हमारे पास है ए के कुछ, और y जो हमारे पास है वो है, वो है वन से हमें हमेशा बड़ा होना चाहिए। तो उसके बाद x जो है हमारे पास, x is called the logarithm of y to the base a। x क्या है, लॉगरिथम है किस चीज़ की, y की, और बेस हमारे पास क्या है, a है। उसके बाद हमारे पास है कॉमन लॉगरिथम कि कॉमन लॉगरिथम क्या होता है। तो कॉमन लॉगरिथम हमेशा हमारे पास किस चीज़ में होता है, लॉग टेन में, is equal to hundred is equal to two. अब टू क्या हमारे पास लॉग है, हमारे पास लॉगरिथम है हंड्रेड की, लेकिन कॉमन लॉगरिथम का मतलब है जिस लॉग के साथ टेन होगा वो हमारे पास कॉमन लॉगरिथम होगा। जिस तरह हमारे पास टू होता है, अगर हम उसके साथ प्लस लगाए या ना लगाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस तरह अगर हम लॉग के साथ टेन लगाए या ना लगाए हमें पता चल जाता है कि ये क्या है, कॉमन लॉगरिथम है। उसके बाद स्टूडेंट दो चीज़ें और भी आपने सीखनी है कि करेक्टरिस्टिक्स एंड मेंटेसा क्या चीज़ है। जब हमारे पास कोई इस तरह log x is equal to four point five zero five one होगा तो इसमें हमारे पास करेक्टरिस्टिक्स एंड मेंटेसा क्या चीज़ होगी। करेक्टरिस्टिक्स वो होगी जो पॉइंट से पहले वाला होगा उसको हम क्या कहेंगे, करेक्टरिस्टिक्स, और पॉइंट के बाद जितनी भी डिजिट होगी उसको हम कहेंगे मेंटेसा। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। तो चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ और Question देखते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम इसी के मुताबिक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखें। तो चलते हैं 3.2 के बुक पे। तो स्टूडेंट exercise 3.2 Question 1 हमारे पास है, find the common logarithm of each of the following numbers. Common logarithm मालूम करना है इन नंबरों से, तो वो किस तरह मालूम करेंगे, मैंने आपको लॉग लॉग का भी बताया, कॉमन लॉगरिथम क्या होता है वो भी मैंने आपको समझाया, उम्मीद है आपको समझ आ गया हो। चलते ही मैं मैंने रजिस्टर पे हल किया हुआ है, तो चलते हैं रजिस्टर की तरफ।
तो स्टूडेंट हमारे पास है question one common logarithm. Common logarithm हमारे पास ये डिजिट दिया हुआ है, तो इसको हम आ, क्या करेंगे, लॉग टेन। लॉग टेन मतलब हमारे पास क्या था, कॉमन लॉगरिथम था, तो लॉग टेन लॉग के फॉर्म में हमने इसको लिख लिया है, लॉग के फॉर्म में लिख लिया है। अब इसमें हमारे पास करेक्टरिस्टिक्स का कैसे पता चलेगा, करेक्टरिस्टिक्स का ऐसे पता चलेगा अगर हम इस डिसीमल को लाएंगे यहाँ तक फर्स्ट डिजिट के बाद, तो हमारे पास कितने डिजिट क्रॉस करेंगे, टू, तो ये टू जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, करेक्टरिस्टिक्स। अब मेंटेसा हमने मालूम करना है लॉग टेबल से, तो लॉग टेबल से हम मेंटेसा कैसे मालूम करेंगे, तो जी स्टूडेंट ये मैं आपको सिखाऊंगा कि ये कुछ स्टेप है इसके लिए लॉग टेबल के लिए कि किस तरह हम मेंटेसा इससे मालूम करेंगे। तो मेंटेसा में हम सर्च करेंगे फर्स्ट टू डिजिट, जो फर्स्ट टू डिजिट है वो भी वो सर्च करेंगे, उसके बाद थर्ड डिजिट सर्च करेंगे और फोर्थ डिजिट वो सर्च करेंगे लॉग टेबल में। तो चलते हैं लॉग टेबल की तरफ। तो स्टूडेंट आपकी बुक में लास्ट में लॉग टेबल है, तो इससे हम मालूम करेंगे, आपको सिखाएंगे कि लॉग टेबल में कैसे हम लॉग टेबल मेंटेसा मालूम करेंगे। तो हमें किया हुआ कि फर्स्ट टू डिजिट जो है वो किस चीज़ में चेक करेंगे, फर्स्ट टू डिजिट हम इस खाने में चेक करेंगे लॉग के टेबल जो इस ये खाना है हम इसमें लॉग फर्स्ट टू डिजिट जो होंगे वो इसमें चेक करेंगे। जो थर्ड डिजिट होगा वो कहाँ सर्च करेंगे, वो लॉग टेबल के जो ये वाले हिस्सा है ये इसमें चेक करेंगे, जीरो से वन, जीरो से लेकर नाइन तक जितने भी डिजिट है इसमें हम जो थर्ड डिजिट है वो वाला यहाँ पे चेक करेंगे। उसके बाद जो फोर्थ डिजिट है, जिस तरह इधर हमारे पास नाइन है, वो कौन से इसे में चेक करेंगे, वो मीन्स डिफरेंस कॉलम में चेक करेंगे, जिससे वन से लेकर नाइन तक जितने इनसे इसमें चेक करेंगे। तो अब इसको मालूम करते हैं, आपको समझाते हैं। अब इसमें फर्स्ट टू डिजिट क्या है, ट्वेंटी थ्री है, तो अब हम इसमें ट्वेंटी थ्री ढूंढेंगे। ट्वेंटी थ्री किधर आ रहा है हमारे पास, ट्वेंटी थ्री यहाँ पे आ रहा है हमारे पास, ट्वेंटी थ्री ये आ रहा है। अब थर्ड डिजिट हमारे है हमारा यहाँ पे है टू। अब हम थर्ड डिजिट यहाँ पे चेक करना है, तो यहाँ हमारे पास जीरो वन टू हमारे पास ये है, तो टू जाएंगे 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 ट्वेंटी थ्री के ट्वेंटी थ्री के सामने ये हमारे पास है टू की डिजिट। तो ये हमारे पास क्या है, thirty six fifty five, thirty six fifty five ये हमारे पास आ रहा है। अब फोर डिजिट हम मीन्स डिफरेंस में चेक करेंगे, ये हमारे पास मीन डिफरेंस है, तो फोर वैल्यू हम नाइन है हमारे पास, तो नाइन हमारे पास ये है, लास्ट में नाइन है। तो इसमें खाने में जाएंगे, ट्वेंटी थ्री के खाने में हम जाएंगे, तो ट्वेंटी थ्री के खाना हमारे पास ये है, तो ये हमारे पास सेवनटीन, सेवनटीन हम सेवनटीन को क्या करेंगे, इसको साथ प्लस कर लेंगे, जो हमने पहले थ्री डिजिट से निकाला उसको प्लस करेंगे, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, eleven divide one sorry twelve one carry, और ये सिक्स और सेवन और ये फाइव सॉरी सिक्स और थ्री, तो ये हमारे पास बन गया। तो ये हमने क्या लिखा, मेंटेसा लिखा। हम इसको क्या क्या करेंगे, ज़ीरो के पॉइंट भी लगा सकते हैं, इस तरह भी लगा सकते हैं और सिंपल भी लगा सकते हैं। लॉग के टेबल में इस पॉइंट नहीं लगा करने हम लगा सकते हैं। तो हमने इसको इसके लिए प्लस सेवनटीन हमने वो वाला प्लस करके हमारे पास ये वाला आंसर आ जाएगा। अब क्या करना है हमने कि जो लॉग लिख के हमने क्या करना है, करेक्टरिस्टिक्स और जो मेंटेसा है उनको प्लस करना है। तो करेक्टर्स हमारे पास है टू और प्लस मेंटेसा हमारे पास मालूम हो गया ये है, तो इसको प्लस करके हमारे पास ये आंसर आ गया है। उम्मीद है कि आपको लॉग टेबल का इस्तेमाल समझ आ गया होगा कि किस तरह करते हैं। तो चलते हैं दूसरे Question की तरफ। तो स्टूडेंट हमारे पास दूसरा है zero point three two zero six. तो अब लॉग कॉमन लॉग के में लिख लेंगे इसको, लॉग टेन जो है हमारे पास कॉमन है। तो स्टूडेंट इसको हमने कॉमन लॉग में लिख लिया है, इसको लॉग टेन जो है वो हमारे पास कॉमन लॉग है। तो इसमें अब करेक्टरिस्टिक्स हमारे पास क्या है, वन है, क्योंकि माइनस वन है, जो बार हमने लगाई हुई ये माइनस वन है। ये डेसिमल जो है यहाँ यहाँ आके यहाँ हो जाएगा तो ये हमारे पास वन क्रॉस करेगा इनसा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा वन, तो माइनस वन, लेफ्ट से राइट जाएगा तो ये माइनस होगा, राइट से लेफ्ट जाएगा तो ये प्लस होगा। तो माइनस वन करेक्टरिस्टिक है। मेंटेसा आपने उसी तरह मालूम करना है कि फर्स्ट टू डिजिट आपने ढूंढ लेना है लॉगरिथम में, उसके बाद थर्ड डिजिट जो होगा जीरो उसके खाने में जाके आपने ढूंढ लेना है, उसके बाद जो फोर्थ वैल्यू उसको प्लस करके हमारे पास थर्ड डिजिट हमारे पास ये आ रहा है और फोर्थ वैल्यू को हमने चेक किए तो हमारे पास एट आ रहा है, तो इनको प्लस करके हमारे पास ये वाला आंसर आ जाएगा। आपने देख लेना है टेबल से, आप लोग को मैंने सिखा दिया कि टेबल किस तरह करते हैं। उसके बाद ये लिख के उसके बाद करेक्टरिस्टिक पर मेंटेसा को प्लस कर लेंगे, करेक्टर हमारे पास वन है, सॉरी माइनस वन है बार लगा के, और ये हमारे पास क्या है मेंटेसा, इनको प्लस करके हमारे पास माइनस वन, ये माइनस वन है बार, और ये हमारे पास आंसर आ गया है। उसके बाद थर्ड हमारे पास है। तो स्टूडेंट इसमें मैंने आपको आपसे इसमें से दो मैंने Question हल करके दिए हैं, आपने दो जो है वो खुद हल करने, बहुत ईजी है। मैंने आपको लॉग टेब का लॉग टेबल का तरीक़ेकार सिखा दिया है, उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। तो स्टूडेंट को अगर कोई गलती हुई है तो माफ़ करना। आज हमने Question वन हल कर लिया है, तो कल हम करेंगे Question टू और थ्री। तो आपसे सिर्फ रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आने वाले वीडियोस आप तक वक्तन ब वक्तन पहुँचते रहे। तो स्टूडेंट मुझे दो इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अगले वीडियो में मिलते हैं।